Hello student, this is your next lecture of the cell the unit of life, कोशिका जीवन की इकाई। लास्ट लेक्चर के अंदर आपने देखा था कोशिका झिल्ली के बारे में। कोशिका झिल्ली के बारे में जनरल जो है पूरा कंप्लीट इंट्रोडक्शन आपको दे चुका हूँ। कोशिका झिल्ली के बारे में आप पढ़ चुके हैं कि अंतर्वेशी प्रोटीन क्या होता है। कोशिका झिल्ली के बारे में आप पढ़ चुके हैं कि कोशिका झिल्ली के अंदर मिलने वाले जो परिधीय प्रोटीन जो होते हैं वो क्या होते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन क्या है, ग्लाइकोलिपिड क्या है, सब कुछ। अब कोशिका झिल्ली के कार्य, main सबसे पहले जो आज अपने को पढ़ना है वो क्या है, कोशिका झिल्ली के कार्य। <clears throat> कोशिका झिल्ली के कार्यों के अंदर आप देखें, functions of cell membrane, functions of cell membrane. सबसे पहला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट इसका वर्क अगर मैं बात करता हूँ, वैसे तो सेल जो होती है किसके लिए, कोशिका वृद्धि के लिए जो होता है ये उत्तरदायी। जब तक ये एक्सपेंडेड नहीं, एक्सपेंशन इसके अंदर नहीं होगा तो क्या सेल फैल सकती है क्या? नहीं फैल सकती। एक कोशिका दो कोशिकाओं में जब विभाजित होती है तो कोशिका झिल्ली जो होती है जब तक नहीं टूटेगी, दो भागों में नहीं विभाजित होगी, तब तक कहाँ बनेगी सेल, नहीं बन सकती। तो कोशिका वृद्धि के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। कोशिका विभाजन, एक कोशिकाओं से जब दो कोशिकाओं का निर्माण होता है तो उस समय कोशिका विभाजन में ये हेल्प करती है। कोशिका के अंतर्ग्रहण के अंदर एंडोसाइटोसिस, एंडोसाइटोसिस से समझ जाओगे, नहीं समझते तो कोशिका अंतर्ग्रहण, अंतः अंतर्ग्रहण बोलते हैं इसको। होता है ना कि एक सेल जो है बाहर ये मॉलिक्यूल अगर प्रेजेंट है, ये इसका न्यूक्लियस, इस मॉलिक्यूल को क्या कर लेती है, वो इंटेक कर लेती है। इंटेक मतलब खाना, एक तरीके से जो भक्षकाणवी कोशिकाएं होती है किसी मॉलिक्यूल को खाती है, वैसे अगर एक एंडोसाइटोसिस क्या होता है, बाहर पड़ा जो ये सब्सटेंस है, ये फूड पार्टिकल, इसको इनर साइड के अंदर लेना, एक कैविटी बना करके कवर कर लेगी, फिर इनर साइड के अंदर लेगी। आपको सर कैसे कवर होगा, इन डिटेल पढ़ेंगे आप इसका इम्यून सिस्टम जब मैं करवाऊंगा वहां पे, कि पहले इसकी डबल लेयर होती है, उसमें से बाहर वाली लेयर टूट जाती है तो ये सब्सटेंस बीच में आ जाता है, फिर बाहर वाली लेयर वापस बन जाती है, फिर अंदर वाली लेयर टूट जाती है तो ये अंदर आ जाता है, ऐसे ऐसे होता है सिस्टम। दोबारा देख लें इसको, यहाँ पर जो मैं बताना चाह रहा हूँ इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि लिपिड की बाई लेयर बोलते हो ना आप, एक लिपिड ऐसे और एक ऐसे बैठ, बैठा होता है, लिपिड की बाई लेयर बोलते हो। यहाँ पर ये ऐसे है और ये ऐसे, ये क्या है ऐसे, लिपिड का द्विस्तर आप बोल रहे हो। यहाँ पे आपका फूड पार्टिकल बैठा है, तो पहले तो ये टूटता है, ये वाला पार्ट टूटेगा, ये टूटेगा तो फूड पार्टिकल कहाँ आ गया आपका, यहाँ। अब ये पार्ट वापस बन जाएगा यहाँ पर।
ये पार्ट वापस बन गया। समझ आई बात? अब फूड पार्टिकल इन दोनों द्विस्तर के बीच में है। अब क्या होएगा, ये अंदर वाला टूट जाएगा, अंदर वाला टूट जाएगा तो वो अंदर चला गया और वापस लेयर बन जाएगी। ऐसे बनता है, ऐसे होता है इसका इंटेक। ऐसा नहीं है कि कोशिका आई, कोशिका की झिल्ली टूटी दोनों लेयर और अंदर घुसा, टूटते ही तो सेल का सारा मटेरियल ही बाहर निकल जाएगा। सोचो आप, ऐसा नहीं होता कि सेल को पंचर करके सेल के अंदर कुछ अपना देंगे, पूरी सेल एक साथ कभी नहीं टूटेगी। इसकी जो डबल लेयर होती है ना, उसमें से एक लेयर पहले टूटती है, मटेरियल अंदर आया था, फिर वो लेयर पहले बनेगी, ठीक है, फिर दूसरी लेयर टूटेगी, फिर वो अंदर चला जाएगा, फिर दूसरी लेयर बन जाएगी। ऐसे होता है इंटेक। ध्यान रखना, जब भी कोई कोशिका जो है इंटेक करती है किसी भी सब्सटेंस का, तो कैसे करती है वो मैंने आपको बता दिया है। आई थिंक ये आपको समझ आया होगा। कोशिका अंतर्ग्रहण, कोशिका से <coughs> कोशिका की जो पहचानने की प्रक्रिया होती है, सेल टू सेल रिकॉग्नाइजेशन, कोशिका से कोशिका से कोशिका पहचानना, cell to cell recognition, cell to cell recognition, एक कोशिका से दूसरी कोशिका। आपको मैंने कल बताया था कि ये जो ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन आपको देखने को मिल रही है, ऐसे नहीं है male gamete and female gamete, नर युग्मक और मादा युग्मक जो होते हैं उनके अंदर एंटी फर्टिलाइजिन और फर्टिलाइजिन जो आप पढ़ते हो वो क्या है, वो ग्लाइकोलिपिड ग्लाइकोप्रोटीन ही तो है। जब एक जाति के नर युग्मक उसी जाति के मादा युग्मक को जब पहचानेंगे तो वो किस बेसिस पे पहचानते हैं, इस ग्लाइकोलिपिड ग्लाइकोप्रोटीन के बेसिस पे ही पहचानते हैं। अगर वो मैच कर गए सेम जाति के तो, तो वो क्या होगा, नर युग्मक से न्यूक्लियस निकल कर कहाँ चला जाएगा, एग के अंदर, अदरवाइज नहीं जाएगा। तो वो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट, <clears throat> कोशिका वृद्धि विभाजन हो गया, एंडोसाइटोसिस हो गया, कोशिका वृद्धि हो गई है, कोशिका से कोशिका को पहचानना हो गया है। इसके अलावा कुछ अगर अपने स्किप कर रहे हो तो अक्रॉस द मेम्ब्रेन स्त्रवण सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका, सिक्रीशन, सिक्रीशन में हेल्प करती है ना, कोई भी सब्सटेंसेस को बाहर सिक्रीट करना, कोशिका झिल्ली से बाहर अगर देना तो कोशिका झिल्ली तो काम में आएगी, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो ये सारे पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। main पॉइंट आपकी NCERT ने जो डिफाइन किए हैं वो यही है, आप देख लेना इसी NCERT के अंदर जाओगे तो पाँच छः पॉइंट लिखे हुए हैं, वो उसके ट्रांसपोर्ट पे डिपेंड करती है जो अपने अभी पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। अक्रॉस द मेम्ब्रेन जो ट्रांसपोर्ट होता है, कल आपको बताया था कि मेम्ब्रेन जो होती है वो प्रत्यास्थ होती है, वो चयनात्मक पारगम्य होती है, तो वही पॉइंट जो अभी अपने इन डिटेल पढ़ेंगे कि उसमें जो अक्रॉस द मेम्ब्रेन झिल्ली के जो अक्रॉस द मेम्ब्रेन झिल्ली के जो परिवहन होता है, झिल्ली के तरफ, झिल्ली के आर पार ये बोल सकते हो आप, यहाँ लिख रहा हूं मैं, ये फाइव जो वर्क है इसके जनरल आपको ये पता होने चाहिए। उसके अलावा आप देखें आप ट्रांसपोर्ट अक्रॉस द मेम्ब्रेन कैसा कैसा हो सकता है, एक हो सकता है पैसिव, निष्क्रिय, जिसको क्या बोलते हैं? पैसिव ट्रांसपोर्ट। एक हो सकता है सक्रिय, जिसको क्या बोलते हैं? एक्टिव ट्रांसपोर्ट। सक्रिय और निष्क्रिय के बारे में कुछ लिख देना चाहता हूं मैं पहले। निष्क्रिय जो होता है वो क्या होता है? सांद्रता प्रवणता के अनुसार, सांद्रता प्रवणता के अनुसार, सांद्रता प्रवणता in the sense concentration gradient, concentration concentration gradient के अकॉर्डिंग होगा, ठीक है, सांद्रता प्रवणता के अनुसार, ठीक है। दूसरा, no no any type of energy is required, कोई किसी भी तरीके की कोई ऊर्जा की आवश्यकता नहीं होती। यहां पर सांद्रता प्रवणता के विपरीत, सांद्रता प्रवणता के विपरीत, और energy is, energy in the form of ATP, energy is required. यहां पर ऊर्जा की आवश्यकता होती है कणों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए। निष्क्रिय परिवहन जो होता है वो फर्दर कितने तरीके का होता है? दो तरीके का होता है। कौन कौन से हैं निष्क्रिय परिवहन के अंदर? निष्क्रिय परिवहन के अंदर फर्दर इसको टू टाइप्स के अंदर डिवाइड किया गया है। कौन कौन सा है? फर्स्ट वन है विसरण, सिंपल डिफ्यूजन, साधारण विसरण। क्या बोलते हैं इसको? साधारण विसरण। क्या है ये? Simple diffusion. सेकंड नंबर सुसाध्य विसरण बोल सकते हो आप, फैसिलिटी डिफ्यूजन भी बोला जाता है इसको, या सुसाध्य फैसिलिटी ट्रांसपोर्ट भी बोलते हैं, सुसाध्य विसरण। <clears throat> इसके लिए क्या वर्ड यूज होगा? फैसिलिटेटेड। इसका मीनिंग पता है क्या? सांद्रता प्रवणता, यहां पर भी सांद्रता प्रवणता। हाँ जी, पता है तो ठीक है, नहीं पता तो मैं बताऊंगा। हाँ, और इधर सांद्रता प्रवणता का मीनिंग पता है क्या आप लोगों को? नहीं पता तो नहीं पता है, मेरा <clears throat> मैं बताऊंगा आपको, सुनो आप अच्छे से कि जब ये क्या है, एक झिल्ली, ये क्या है, एक झिल्ली, उस झिल्ली के आर पार यहाँ कणों की संख्या क्या है? ज्यादा। कणों की संख्या क्या है? ज्यादा। कणों की संख्या का मीनिंग आप समझें, मैंने क्या किया, वाटर लिया, दो गिलास है मेरे पास, एक में यहाँ पर भी पानी है, इसमें भी पानी है। इसके अंदर मैंने क्या किया, शुगर मिक्स कर दी, ठीक है, ग्लूकोज मैंने मिक्स कर दिया और इसमें कुछ नहीं मिक्स किया। अब यहाँ पर ग्लूकोज की कंसंट्रेशन है, ग्लूकोज की कंसंट्रेशन, पानी कम है, ग्लूकोज की मात्रा मैंने उसमें ऐड कर दी है, समझ आ रही बात? ये एक सांद्रता। और यहाँ पर अगर मैं देखूँ प्योर वाटर है, क्या है, प्योर वाटर। तो इन दोनों के अंदर अगर इन दोनों को मैं एक झिल्ली के आर पार रखता हूँ, यहाँ पर शुगर सॉल्यूशन रख दिया और यहाँ पे वाटर है, तो यहाँ पे आप देखें, आप देखें एक मैंने झिल्ली बना दी है, ये क्या है, सिलेक्टिव परमिएबल मेम्ब्रेन बोल दें आप इसको, या फिर सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन बोल दें, दोनों की तरह काम करती है, अर्ध पारगम्य या फिर चयनात्मक पारगम्य। आपकी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है वो चयनात्मक पारगम्यता की, की तरह बिहेव करती है, और जनरल अगर जो परासरण तब पढ़ते हैं तब सेमी परमिएबल का एग्जाम्पल लेकर के आप पढ़ते हो। बट <clears throat> मेरा कंसर्न वो नहीं है, मेरा कंसर्न आपको सिर्फ सांद्रता प्रवणता बताने से है कि यहाँ पर कणों की संख्या क्या है, शून्य, जीरो, या फिर मान लीजिए चार पांच मैंने यहाँ पर भी मिला दिए, और यहाँ पे क्या है हजार, ग्लूकोज के हजार मॉलिक्यूल इसमें है, ग्लूकोज के दस मॉलिक्यूल इसमें है, तो यहाँ पे सांद्रता ज़्यादा है, यहाँ पे सांद्रता क्या है, कम है, सांद्रता क्या है, कम। तो ग्लूकोज के मॉलिक्यूल यहाँ से निकल करके वहां जा सकते हैं क्या? अगर झिल्ली चयनात्मक पारगम्य है तो। सेमी परमिएबल है तो नहीं जाएंगे। सेमी परमिएबल में तो वाटर मूव करता है, परासरण में क्या होता है, सिर्फ विलायक जो होता है वो अपनी उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की तरफ जाता है। अगर मैं इसको चयनात्मक पारगम्य बोल रहा हूं तभी यहां पर क्या है, कण जो है इधर से उधर जा सकते हैं, अदरवाइज पार्टिकल नहीं जाएंगे। ये चीज ध्यान रख लेना, समझ आ रही है बात? तभी मैंने ये सा-, साथ में पॉइंट उठा लिया सेमी परमिएबल का, ताकि आप भू-, भूल ना जाओ। अर्ध पारगम्य झिल्ली परासरण जब बताते हो तब अपने यूज करते हैं, यहाँ पे चयनात्मक पारगम्य की बात कर रहा हूं मैं। कल को क्या होता है, मेम्ब्रेन बनाते हैं तो सभी सीधा दिमाग में वही जाता है कि अर्ध पारगम्य झिल्ली होगी, नहीं, ये चयनात्मक पारगम्य है, और चयनात्मक पारगम्य कणों को इधर उधर जाने देगा, क्योंकि चयनात्मक पारगम्य बनाया क्यों है? अगर सेमी परमिएबल ही होता तो सिर्फ विलायक के लिए, यहाँ पे तो मुझे विलय को भी लेके जाना है। किसको? विलय को। अपनी कोशिका के अंदर अगर चयनात्मक पारगम्य नहीं होती वो, तो क्या कोशिका को खाना पीना मिलता? आप खा रहे हो, एब्जॉर्ब हो रहा है, फिर कोशिका के अंदर जा रहा है, कैसे जाता वो? सोचो आप, सोचो। नो डाउट कोशिका के पास पहले से ग्लूकोज बहुत अच्छा खासा होता है। एक कोशिका जो होती है उसके अंदर हंड्रेड मॉलिक्यूल ग्लूकोज के बैठे हैं, फिर भी बाहर दस दिख रहे हैं ना, उसको भी नहीं छोड़ती। बाहर दस दिख रहे हैं ना कि बाहर दस घूम रहे हैं, उसको भी, उसके लिए भी मतलब यह है कि भूखी बैठी रहती है कि उसको खींच करके, अब वो उसको खींचने के लिए एनर्जी लगानी पड़ेगी, क्योंकि खुद के पास पहले से ही ज़्यादा है और बाहर क्या है कम, तो अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, खुद की कंसंट्रेशन पहले से ही ज़्यादा और बाहर से अगर खींचेगी तो क्या होगा, एक्टिव एब्जॉर्प्शन, एक्टिव क्या होगा, एक्टिव ट्रांसपोर्ट। और अगर नॉर्मल है कि यहाँ पर ज़्यादा है कणों की संख्या, यहाँ पे कणों की संख्या कम है और यहाँ से ईजिली जा रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है।
तो सुसाध्य विसरण क्या होगा? सुसाध्य। स्टिल वहां पे कैरियर प्रोटीन तो होंगी ना, बीच में झिल्ली लगाई है, और झिल्ली हो ही ना, झिल्ली हो ही ना। इस कोने में मैं एक अगरबत्ती लगा रहा हूँ, समझ आ रही है बात? इस कोने में लगाई मैंने, और उस कोने के अंदर जो है उसकी फ्रेग्रेंस चली जाती है। क्यों? डिफ्यूजन, विसरण। गैसों में विसरण का गुण होता है, ठोसों में, गैसों में और आपके द्रवों में, तीनों में विसरण का गुण होता है। सबसे ज्यादा विसरित कौन होती है? गैसें। फिर क्या होते हैं? लिक्विड, द्रव, द्रव, और थर्ड नंबर पे ठोस। ठोस ठोसों में बहुत कम होता है, होता है पर बहुत कम होता है विसरण का गुण। आप दस साल तक दो लोहे की जो है रोड एक साथ रखेंगे तो दस साल बाद थोड़ी हल्की सी जो होती है ऐसे लगता है कि वो चिपक गई है, पर वो थोड़ा सा आप हाथ लगाओगे अलग हो जाती है, पर वो थोड़ा सा जो एहसास होता है वो विसरण का गुण के कारण होता है। तो मेरा कंसर्न वो नहीं है आपको कि विसरण किन किन में होता है, अपने सरफेस Chemistry नहीं पढ़ रहे हैं, इधर आ जाइए कि यहाँ पर selective and semi permeable membrane आपको समझ आया होगा। अब मेरा कंसर्न क्या सुने, सुसाध्य विसरण के अंदर सांद्रता प्रवणता के अनुसार होगा, जहां कणों की संख्या ज्यादा होगी वहां से कम जो संख्या होगी वहां की तरफ मूव करेगा। कोई यहाँ पर झिल्ली होती नहीं है, किसी भी तरीके की कोई झिल्ली की जरूरत नहीं है साधारण विसरण के लिए। हो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ना हो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये तो सीधे मूव करेंगे, चाहे ठोस हो चाहे द्रव हो चाहे गैस हो। अगर सुसाध्य विसरण की अगर मैं बात करूं तो यहां पर आपको प्रोटीन चाहिए ही चाहिए। समझ आ रही है बात? अगर एक कणों की संख्या, देखो मेरी बात सुनो, बाहर पचास लोग खड़े हैं, पचास लोग खड़े हैं, अगर ये गेट नहीं हो तो क्या वो पचास लोग एंट्री कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। तो ये एक प्रोटीन हो गया ना जो उनको एंट्री दे रहा है, एक प्रोटीन हो गया ना ये जो उनको एंट्री दे रहा है। समझ आ रही है बात? अब पचास लोग में से, पचास लोग में से दस लोग ऐसे हैं जो आपकी क्लास के हैं ही नहीं, क्या उनकी एंट्री होगी क्या? नहीं होगी। क्या उनकी एंट्री होगी? नहीं होगी। सुनो, इस चीज को समझो, मैं बोल रहा हूं कि सुसाध्य विसरण जो होता है उनके बीच में आपको यहाँ प्लाज्मा झिल्ली के अंदर कुछ प्रोटीन्स प्रेजेंट होती हैं जिनको बोलते हैं वाहक प्रोटीन या कैरियर प्रोटीन, उनकी रिक्वायरमेंट होती है। यहाँ पर प्रोटीन हो ना हो उनको कोई मतलब नहीं है, वो तो यहाँ से निकल करके आ जाएंगे। समझ आ रही है बात? क्या हवा को रोक सकते हो क्या इस रूम में आने से? रोक सकते हो क्या? बाहर मान लो ये रूम है, इस रूम के अलावा पूरा बाहर समुद्र है, रोक सकते हो क्या पानी को अंदर आने से? ये छोटे छोटे जो पोर दिख रहे हैं यहीं से पानी आना स्टार्ट हो जाएगा, रोक सकते हो? कंसंट्रेशन ग्रेडियंट बना हुआ है और कोई उसके लिए बैरियर नहीं होता, वो सीधा अंदर आ सकते हैं। समझ आ रही है बात? और अब इंसान है मोटा ताजा, वो कैसे आ जाएगा? वो निकल के आ जाएगा एक छोटे से छेद से अंदर? नहीं, वो तो सर उसमें तो कुछ है ही नहीं, वो तो सीधा घुसेगा और मतलब लिक्विड बन करके और आ जाएगा अंदर। <clears throat> ऐसा नहीं होगा। सुनो आप कि उसके लिए तो एक पर्टिकुलर आपको प्रोटीन चाहिए ही चाहिए कि इस झिल्ली के पार, हाँ बाहर ज़्यादा है अंदर कम है और इजीली आ जाएगा, कोई एनर्जी नहीं चाहिए, बस गेट जो है वो खुला होना चाहिए। ठीक है, समझ आया? थर्ड नंबर, थर्ड नंबर क्या है, अब सुनो, पहले से ही ये मेम्ब्रेन, ये मेम्ब्रेन के अंदर क्या प्रेजेंट है, और ये मेम्ब्रेन का आपका मैट्रिक्स, इनर साइटोप्लाज्म वाला पार्ट और ये मेम्ब्रेन के बाहर वाला पार्ट, ये क्या है, मैट्रिक्स, आधात्री, ये क्या है, आधात्री। अब साइटोप्लाज्म जो होता है उसके अंदर से, उसके अंदर ही पहले से क्या है, खूब जो है मटेरियल प्रेजेंट है, और बाहर कितने हैं, दो चार, क्या है, दो चार। आप कहोगे सर अब समझाओ, इतनी देर तो आप रूम का एग्जांपल लेके समझा रहे थे, अब कैसे समझाओगे। अंदर बैठे हैं 500 लोग, ठीक है, एक नए आद, एक नए स्टूडेंट के घुसने की जगह तो छोड़ो, उसका हाथ भी नहीं आ सकता, इतने कंजस्टेड अंदर बैठे हैं, और उस कंडीशन के अंदर आपको बाहर से एक को खींच करके लेकर आना है, क्या करोगे? एनर्जी लगानी पड़ेगी ना, लगानी पड़ेगी नहीं पड़ेगी? वही सेम कंडीशन यहाँ पे है कि आप पहले से ही मोटे ताजे हो और फिर भी बाहर से जो इंटेक करने की <laughs> कोशिश कर रहे हो, तो खुद के पास खींचने के लिए भी क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए। अपने शरीर के अंदर ऐसा ही होता है, समझ आ रही बात? हर एक कोशिका अपनी नीड का ध्यान खुद रखती है। हर एक कोशिका के अंदर एक एग्जाम्पल मैं जो बोल रहा हूँ ये हर जगह रिलेट हो रहे हैं, आपको मिल जाएगा। NCERT खोल लेना, चैप्टर नंबर 9 टॉपिक नंबर 9.11 जो मैं बोल रहा हूँ अब सुन लें, चैप्टर नंबर 9 टॉपिक नंबर 9.11 कौन सा है, जैव अणु। जैव अणु के अंदर वहां पे आपको क्या है, अब ये, ये टॉपिक तो आई थिंक आपको समझ आया होगा, एग्जाम्पल लिखवाने, एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, बट एक छोटा सा पॉइंट आप समझें कि एक सेल, इस सेल के अंदर 100 ग्लूकोज मॉलिक्यूल पहले से हैं, ठीक है, बाहर कितने हैं, 10 ग्लूकोज मॉलिक्यूल हैं। इस 10, ये 100 जो ग्लूकोज मॉलिक्यूल हैं इसमें से 10 मान लीजिए किसमें चले गए, ग्लाइकोलाइसिस में, कितने रह गए इसके पास, 90। कितने रह गए, 90। और 10 कहाँ चले गए, ग्लाइकोलाइसिस में, 10 ग्लाइकोलाइसिस कर रहे हैं, समझ आया? अब इसके पास कितने रह गए, 90। आप कहोगे सर कोशिका के पास तो अंदर ग्लाइकोलाइसिस, अब अभी भी आप देखें सेल की इनर साइड के अंदर क्या है, अभी भी सेल की इनर साइड के अंदर ग्लूकोज के मॉलिक्यूल क्या है, ज्यादा हैं, बाहर कितने हैं, 10, अंदर कितने हैं, 90। 10 चले गए उसके ग्लाइकोलाइसिस में टूटने के लिए, ऑक्सीडेशन जो ऑक्सीकरण होता है उससे ऊर्जा बनेगी, उसमें चले गए हैं कोशिका के, फिर भी कोशिका के पास अंदर 90 और बाहर कितने 10, और कोशिका अभी भी क्या है, भूखी बैठी है कि 90 है कोई ना, मेरे तो 100 के 100 मेंटेन रहने चाहिए, मेरे तो 100 के 100 मेंटेन रहने चाहिए। इस चक्कर के अंदर कोशिका क्या करती है, बाहर बैठे हुए 10 को भी क्या करेगी, अंदर की तरफ खींचेगी। अब क्या ये आसानी से आ जाएंगे क्या अंदर? पहले उसके पास अंदर ही कंसंट्रेशन क्या है उनकी ज्यादा है और बाहर क्या है, कम है। अब इसको क्या लगाना पड़ेगा, एनर्जी। तो इस तरह का जो एब्जॉर्प्शन होगा वो कैसा होगा, एक्टिव। समझ आ रही है बात? इससे दो चीज क्लियर कर दी मैंने आपकी, एक तो एक्टिव जो है परिवहन समझ आया होगा, दूसरा कोशिका अपनी नीड का ध्यान हमेशा खुद रखती है, वो अपनी स्थायी अवस्था को बनाए रखना चाहती है। वो अपनी स्थायी अवस्था को बनाए रखना चाहती है। कोई भी कोशिका कभी भी साम्य अवस्था अटेन नहीं कर सकती। कोई भी कोशिका कभी भी साम्य अवस्था अटेन नहीं, अटेन मतलब जो है साम्य अवस्था कोशिका के अंदर नहीं आ सकती। क्या इसके अंदर साम्य अवस्था आ सकती है क्या? अंदर सौ है, बाहर दस है, क्या बाहर सौ इकट्ठे कर करके, जब तक बाहर सौ इकट्ठे करोगे अंदर टूटना स्टार्ट हो जाएँगे। अंदर भी तो ऑक्सीडेशन चल रहा है, रुक थोड़ी रही है वो। समझ आ रही है बात? अपनी शरीर के अंदर मिलने वाली कोई भी कोशिका कभी भी साम्य अवस्था के अंदर नहीं आती, वो हमेशा स्थायी अवस्था में आती है। इसमें आती है स्थायी अवस्था में। और कोशिका अपनी स्थायी अवस्था को बनाए रखने के लिए उसमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है और वो ऊर्जा यूज करती है। समझ आ रही है बात? ये जो लाइन बोली है ना आपके 2021 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइंस है। टॉपिक भी 9.11 जाकर के पढ़ लेना अच्छे से। अभी आपको नहीं समझ आ रहा कि सर क्या बोल गए, जब पढ़ोगे ना उसको तब समझ आएगा कि कोशिका अपनी साम्य अवस्था कभी भी नहीं, साम्य अवस्था होता है कि बाहर भी हंड्रेड हो जाए अंदर भी हंड्रेड हो जाए, जब ये इनर साइड में जाए तो ये टूटे तो ये इनर साइड में जाए और यहाँ पर नए आते जाएँ तो हंड्रेड हंड्रेड मेंटेन रहे। ये तो पता होगा ना। इधर देखें आप, एक एंजाइम, एंजाइम से सबस्ट्रेट जुड़ा, क्या बनता है? एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स। सुना है कभी? सुना है कभी? एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स से फर्दर एंजाइम और एज इट इज आपको एंजाइम एज इट इज मिल जाएगा और क्या मिलेगा? प्रोडक्ट। ये रिएक्शन कभी भी नहीं होती। होती है क्या बैकवर्ड? एक बार प्रोडक्ट बन गया तो वापस क्या उससे सबस्ट्रेट बना सकते हो क्या? नहीं बनता। के वन Chemistry नहीं करवा रहा हूँ पर समझ लें आप इसको। वहाँ पे अभिक्रिया का नियतांक पढ़ते हो ना आप, के वन के टू और वो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पढ़ते हो नहीं पढ़ते हो? केमिकल इक्विलिब्रियम पढ़ा होगा ना, जिसमें प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन और फिर नीचे रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन पढ़ते हो ना, वो नहीं पढ़ना आपको। सुने आप इधर कि एंजाइम और सबस्ट्रेट, जब मैं यहाँ इसके एंजाइम सबस्ट्रेट को देखूँ और इसके एंजाइम और प्रोडक्ट, मेरा कंसर्न अगर सबस्ट्रेट और प्रोडक्ट है, मेरा कंसर्न अगर सबस्ट्रेट और प्रोडक्ट है, जितना जो सबस्ट्रेट खत्म होता जा रहा है उतना प्रोडक्ट अगर बनता जाए तो कोशिका कहाँ आती है? साम्य अवस्था के अंदर आती है नहीं आती है? आती है कि नहीं आती? जब मैं इसके कन्वर्जन की दर, इसके कन्वर्जन की रेट अगर मैं ds अपॉन में dt करता हूं माइनस, तो dp अपॉन में dt प्लस। जानते हो नहीं जानते हो? कभी सुना होगा ये, पढ़ा होगा रासायनिक बलगतिकी, सुन लीजिए आप, ये जो काम है ये किसको बताता है? साम्यावस्था को। किसको बताता है? साम्यावस्था। यहां से यहां और यहां से यहां। पर मैं यहाँ पे क्या लिखा लिख रहा हूं, आप कहोगे सर आप तो टाइम जो है वो यूज कर रहे हो, कोशिका झिल्ली से आगे आपने करवाया नहीं। कोशिका झिल्ली के अलावा जो है दस पॉइंट बता चुका हूँ जो आपकी नीट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट और आपकी NCERT के हैं। सुनो आप अच्छे से इसको। स्थायी अवस्था का मीनिंग होता है, इधर देखो, स्थायी अवस्था का मीनिंग होता है यहाँ पे हजार सबस्ट्रेट हो मुझे कोई मतलब नहीं है, यहाँ पे 500 प्रोडक्ट हो या 5000 प्रोडक्ट हो मुझे कोई मतलब नहीं है। समझ आ रही है बात? मुझे अभिकारक और उत्पाद की सांद्रता से कोई लेना देना नहीं है। अगर अभिकारक और उत्पाद की सांद्रता सेम हो जाती है तो उसको बोलते हैं साम्यावस्था। अभिकारक के उत्पाद में परिवर्तन की दर उत्पाद के अभिकारक में परिवर्तन की दर के बराबर होती है तो अब क्या बोलते हैं उसको? साम्यावस्था। ठीक है, अब सुनो स्थायी अवस्था क्या होती है। मैं जब भी इसको देखूं, दस मिनट बाद देख रहा हूं, पंद्रह मिनट बाद देख रहा हूं, आधे घंटे बाद देख रहा हूं, पचास मिनट बाद देख रहा हूं, रिएक्शन में जो इसका मध्यवर्ती बनता है इंटरमीडिएट, इस इंटरमीडिएट की कंसंट्रेशन हमेशा मेरे को कैसी मिल रही है? पाँच सौ ही। ई एस कॉम्प्लेक्स हमेशा मुझे पाँच सौ ही मिल रहा है। ये बताता है इसकी स्थायी अवस्था को। इसकी कंसंट्रेशन डी ई एस अपॉन में डी टी नेवर चेंज, कैसी रहता है ये? कांस्टेंट। ये होता है स्थायी अवस्था। कोशिका को मैं जब भी देखूं, चाहे उसमें दस ग्लाइकोलाइसिस में जा रहे हो, अब मैं इस पे आ गया हूं, समझ लो इसको, चाहे इसमें से दस ग्लूकोज मॉलिक्यूल ग्लाइकोलाइसिस में जा रहे हो, चाहे बाहर पचास हो, हजार हो, मुझे कोई मतलब नहीं है। मुझे मतलब किससे है? इन हंड्रेड से, जो मिड में बैठे हैं। यहां से दस जाएं, दस आए, बाहर पचास हैं, सौ हैं, मुझे कोई मतलब नहीं है। ये पचास जा रहे हैं, दस जा रहे हैं, कोई मतलब नहीं है। इनकी कंसंट्रेशन हमेशा क्या होनी चाहिए? मेंटेन होनी चाहिए। और इसके लिए कोशिका क्या करती है? एक्टिव, बाहर से एनर्जी लगा करके खींचती है और अपनी स्थायी अवस्था को हमेशा बनाए रखती है। समझ आया? अब समझ आया कौन सा ये? जाकर के पढ़ लेना नाइन पॉइंट इलेवन। ये अभी बताने के पीछे रीजन यही था मेरा कि आपको एटलीस्ट पता चल जाए कि कंसंट्रेशन ग्रेडियंट जो है वो कैसे चेंज होते हैं। ये एक्टिव वाला है, ये कैसा है? एक्टिव वाला, और आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ यहाँ की भी काफ़ी चीज़ें क्लियर हुई होंगी, अगर ढंग से पढ़ोगे तो बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा। समझ आ रही है बात? पहले भी बता रहा हूँ मैं, बिना Chemistry और Physics के आप बायो नहीं पढ़ सकते हो। समझ आ रही है बात? कहीं पर भी अप्लाई कर लेना किसी भी कॉन्सेप्ट में, हर जगह आपको रसायन विज्ञान और आपका भौतिक विज्ञान दोनों यूज ही करना पड़ेगा जीव विज्ञान को समझने के लिए। तो <clears throat> नेक्स्ट देखें, अब इसके अंदर मैंने आपको एग्जाम्पल्स बताने, और एग्जाम्पल्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम्पल मैं वही बताऊंगा जो आगे काम में आने वाले हैं। एग्जाम्पल मैं वही यहाँ पे यूज करूंगा जो आगे काम में आएंगे। अब सुनो, आपके पास अगर NCERT हो तो मैं एनालाइज करवा सकता हूँ उन चीज़ों को, तो इस चीज़ को समझें आप कि आपके पास आपकी NCERT होनी चाहिए, कि मैं कौन सी चीज़ कहाँ बोल रहा हूँ आपको पता होना चाहिए कि इस चैप्टर में यहाँ लिखी हुई है तो लिखी हुई है, उसको एक बार देखना है तो देखना ही है। समझ आ रही है बात? सुने अब, साधारण विसरण chapter number 11 NCERT transport in plant, second number page, ऊपर से सेकंड पैराग्राफ के अंदर जाकर के देखोगे आपको मिल जाएगा लिखा हुआ साधारण विसरण का पूरा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है कि साधारण विसरण जो होता है एक नॉर्मल कंडीशन के जिसमें कोई बैरियर नहीं होता है, ये कहीं पर भी ठोसों में, द्रवों में, गैसों में, सभी में होता है। कुछ कारक हैं जो इसके विसरण की दर को जो है प्रॉब्लम कर देते हैं। कणों की संख्या बढ़ा दी आपने तो विसरण धीरे हो जाएगा। श्यानता अगर किसी जल की बढ़ जाती है तो उसका विसरण धीरे हो जाएगा ना। एक पानी को फेंको आप और एक पानी के अंदर शुगर सॉल्यूशन बना के फेंको तो कौन ज्यादा विसरित होगा? पानी, सिंपल। समझ आ रही है? श्यानता बढ़ाओगे तो क्या होगा? विस्कोसिटी अगर बढ़ाओगे तो क्या होगा? विसरण की दर कम इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। दूसरा एक एग्जांपल समझ आया, कणों की संख्या बढ़ाई तो दूसरा टेम्परेचर बढ़ाने पर, टेम्परेचर, अब टेम्परेचर बढ़ाने पर कण दूर दूर भागेंगे, टेम्परेचर बढ़ाने पर कम भी हो सकती है ज़्यादा भी हो सकती है, वो डिपेंड करता है कि सॉल्यूशन किस चीज़ का है, वो डिपेंड करता है सॉल्यूशन किस चीज़ का। ऐसा नहीं है मैं बोलूँगा कि मैंने टेम्परेचर दिया तो विसरण की दर बढ़ जाएगी, तो डिपेंड करता है उसमें आपने मिलाया क्या है। आप उसके अंदर एक तो रेत मिला रहे हो और दूसरा आप शुगर मिला रहे हो, रेत तो घुलेगी नहीं तो विसरण की दर हमेशा वैसी रहेगी, शुगर मिला रहे हो तो वो घुल जाएगी और इवन टूटना स्टार्ट हो जाएगी तो और स्पीड हो जाएगी। तो वो कणों की संख्या पे डिपेंड करता है। मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि टेम्परेचर बढ़ाने पे बढ़ेगी कम होगी, वो डिपेंड करता है कि कैसा सोल्यूशन है आपके पास विसरण की दर, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं जो विसरण की दर को प्रभावित करते हैं, वहां पे लिखे हुए हैं। मेरा कंसर्न सिर्फ इतना ही है कि चैप्टर नंबर 11 से जाकर के वो पैराग्राफ पढ़ लेना, ठीक है। सेकंड नंबर, अब आ जाइए इस पे, इसको तो कभी भूलना ही नहीं है आपको। ये तीन एग्जाम्पल, सिम्पोर्ट, एंटीपोर्ट और यूनिपोर्ट। सिम्पोर्ट क्या होता है? दो कण एक साथ साथ जा रहे हैं। एंटीपोर्ट, दो कण एक दूसरे के एंटी में जा रहे हैं, और यूनिपोर्ट एक तरफ ही जा रहे हैं। इसको और तरीके से आप समझें, ये मेम्ब्रेन, इस मेम्ब्रेन के अंदर, मेम्ब्रेन के अंदर मिलने वाले प्रोटीन, एक्वा प्रोटीन है, वहां पे आप पढ़ते हो पोरिन प्रोटीन, आठ एक्वा प्रो, प्रो, जो है पोरिन, आठ एक्वा पोरिन से मिलकर बना होता है पोरिन प्रोटीन। एक कण इधर गया, एक कण इधर की तरफ आया, इसको बोलते हैं एंटीपोर्ट। क्या बोलते हैं? एंटीपोर्ट। अगर यहां से सोडियम आयन जाएगा तो वहां से कोई पॉजिटिव आयन आएगा, अगर यहां से बाइकार्बोनेट आयन जाएगा तो यहां से क्लोराइड आयन आएगा। हाँ जी बोलिए, कुछ समझते हैं? अगर यहां से बाइकार्बोनेट आयन आएगा तो यहां से क्लोराइड आयन जाएगा। Bicarbonate ion and chloride, chloride shift, जब श्वसन पढ़ते हैं तो श्वसन के अंदर आरबीसी के अंदर क्लोराइड शिफ्ट देखने को मिलता है, जिसको हैमबर्गर फिनोमिना बोलते हैं। जब ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ोगे तब बताऊंगा मैं। वो एंटीपोर्ट है, वो क्या है? एक एंटीपोर्ट है। Proton potassium pump, proton potassium pump, आपको सर प्रोटॉन पोटेशियम क्या होता है? वैसे मुझे यहाँ पे बताना नहीं चाहिए प्रोटॉन पोटेशियम वाला, वैसे मुझे यहाँ पे बताना नहीं चाहिए प्रोटॉन पोटेशियम वाला, क्योंकि वो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट होता है, ये कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अकॉर्डिंग है। एक बात बताना मुझे, एक छोटी सी बात पूछ रहा हूँ आपको, अगर ये आपने अच्छे से समझ लिया तो लगभग जो परिवहन वाला है ना वो तो आपके सारे क्लियर हो जाएंगे। आप कहेंगे सर ऐसे कैसे क्लियर हो जाएंगे। सोडियम पोटेशियम पंप सुना है कभी आपने? सोडियम पोटेशियम पंप सुना है? प्रोटॉन पोटेशियम पंप सुना आपने कभी? सर नहीं सुना। रंध्रों की ओपनिंग और क्लोजिंग के अंदर पोटेशियम वो जो है पोटेशियम प्रोटॉन पंप भी काम करता है। रंध्रों की जो ओपनिंग एंड क्लोजिंग प्लांट के अंदर पढ़ते हैं तो वहाँ पे प्रोटॉन पोटेशियम पंप काम में आता है। उसके अलावा भी काफ़ी सारे जो है पंप वर्ड जहाँ मैं यूज़ कर रहा हूँ। एक बात बताना, पानी की टंकी होती है घरों में, होती है नहीं होती है? <clears throat> इधर सुनो, ये आपकी पानी की टंकी, ठीक है, और ये आपकी एक रफ मोटर बना दी है मैंने, रफ बनाए, समझने की कोशिश करो जो मैं बोलना चाह रहा हूँ। अगर मैं वर्ड यूज करता हूँ पंप, क्या बिना इसको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड किया पानी ऊपर पहुंचा दोगे क्या? पहुंचा दोगे क्या? नहीं, एनर्जी यूज में आएगी। तो जहां पंप वर्ड आ गया सोचना ही नहीं है। जहां पंप वर्ड आ गया, sodium potassium pump, proton potassium pump, कुछ भी आ जाए, एनर्जी यूज में आएगी, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट होगा काम। क्या होगा? कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट होगा। आपको सोचना ही नहीं, आपको पता होना चाहिए कि सांद्रता प्रवणता यहाँ पे बनी हुई नहीं है, पंप है मतलब एनर्जी यूज हो रही है और एक्टिव ट्रांसपोर्ट है, पंप है मतलब energy use. Sodium potassium pump in your nerve cell, neurons, neurons के अंदर पढ़ते हो सोडियम पोटेशियम पंप, वहां पे एनर्जी कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट होता है और वो एटीपीएज होता है। सोडियम पोटेशियम पंप का जो प्रोटीन होता है ना, वो एटीपी यूज कर करके उनको पंप करता है, करता है कि नहीं करता है? दो पोटेशियम इनर साइड में, तीन, sorry three potassium inner side में, दो सोडियम बाहर की तरफ, ऐसा कुछ सुना होगा, जाकर के देख लेना क्या है एक्चुअल के अंदर, पता चल जाएगा। समझ आ रही है बात? आपको भी पता है, कल ऑलरेडी आप देख चुके हो दो बार मिडल लैमिला, पता है ना? तो मेरी हाँ में हाँ मिलाने की कोशिश मत करना, मैं पहले ही बोल रहा हूँ, पहले ढंग से सुनना और फिर हाँ मिलाना कि हाँ सर आपने सही बोला है। उससे मुझे पता चल जाता है कि सामने वाला हाँ कर रहा है, मैं गलत बोल रहा हूँ, सामने वाला फिर भी हाँ कर रहा है, हाँ ठीक है, तो पता चल जाता है कि कितना जो आपने पढ़ा हुआ है। इधर देखें आप, देखो समझाना मेरा काम है, आप अच्छे से समझें इसको। पंप वर्ड आते ही अब सोचोगे कभी, अगर मैं बोलता हूँ एक कोशिका के अंदर सोडियम पोटेशियम पंप काम कर रहा है, पंप वर्ड सुनते ही आपको क्या क्या इंफॉर्मेशन मिल गई, मिली कि नहीं मिली? अगर मैं बोलूँ चैनल, अब दो वर्ड और ऐड कर रहा हूं मैं, इनके लिए जो मैं वर्ड यूज कर सकता हूं ना, इनके लिए, चाहे वो एंटीपोर्ट हो चाहे वो यूनिपोर्ट हो। यूनिपोर्ट मतलब एक ही दिशा के अंदर आयनों का परिवहन या फिर सब्सटेंस का परिवहन, या सिम्पोर्ट। थर्ड नंबर क्या बोल रहा हूं मैं, सिम्पोर्ट, मतलब बाहर की तरफ अगर सोडियम आएगा, सो, कोई आयन आएगा तो इनर साइड में पोटे, पोटेशियम जाएगा। रफली बता रहा हूं, ये पंप नहीं है, कोई एक आयन दोनों एक दूसरे के एंटी चल रहे हो। अगर फिर भी नहीं समझ आता ना तो ये लो, यहाँ पे एटीपी अगर बाहर आता है तो एडीपी अंदर जाता है, ये एग्जाम्पल मैंने लिखवाया है, आप पढ़ोगे। सुनो, एक सिंग, ये जो सिम्पोर्ट बोल रहा हूँ, ये एंड सॉरी ये रहा सिम्पोर्ट। सुने आप, एंटीपोर्ट पहले ही बता चुका हूँ, एंटीपोर्ट, यूनिपोर्ट, सिम्पोर्ट। सिम्पोर्ट के मतलब दो साथ साथ जाएंगे एक साथ, क्या होंगे, साथ साथ। यहाँ पे दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट जाएंगे। अगेंस्ट में एक एग्जांपल और पढ़ लें, बाहर एटीपी आएगा तो अंदर एडीपी जाएगा। समझ आ रही है बात? बाहर एटीपी आएगा तो अंदर एडीपी। एक अब इधर देखें, इधर आ जाइए, सिम्पोर्ट, बिना सोडियम आयन के ग्लूकोज का एब्जॉर्प्शन बहुत धीरे धीरे होता है और सोडियम होता है तो एब्जॉर्प्शन अच्छा खासा होता है। क्यों भाई? शिकंजी बनाते हो घर पे, नींबू डाला, चीनी डाली, पी गए? नहीं नहीं, नमक चाहिए थोड़ा सा टेस्ट के लिए। हाँ, ऐसा ही होता है। तो टेस्ट के लिए नहीं होता, वो ग्लूकोज का एब्जॉर्प्शन स्पीड हो जाए और अच्छा हो जाए जल्दी, क्योंकि ग्लूकोज जो होता है वो सोडियम ग्लूकोज का हाथ पकड़ के अंदर की तरफ खींचता है। समझ आ रही है बात? W H O R S जो होता है उसके अंदर हल्का सा सॉल्ट होता है साथ में। क्यों होता है? क्योंकि कार्बोहाइड्रेट जल्दी एब्जॉर्ब हो जाए, वो सिम्पोर्ट तरीके से होते हैं। तभी आप डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन में जब पढ़ोगे एब्जॉर्प्शन, वहां पे सोडियम ग्लूकोज सोडियम ग्लूकोज चार बार लिखा हुआ आएगा, ध्यान रखना। चलो ये छोड़ो, एक एग्जांपल और देते हैं, थोड़ा सा डीप एग्जांपल है ये। प्रोटॉन के साथ इनऑर्गेनिक फॉस्फेट। माइटोकॉन्ड्रिया सुना है कभी आपने? जल्दी से बता रहा हूं मैं। माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर क्रिस्टी, क्रिस्टी जानते हो क्रिस्टी को? सर क्रिस्टी हम जानते हैं, हमारे घर के पास में जो है एक जो है उसका नाम क्रिस्टी है। क्रिस्टी वो नहीं, क्रिस्टी ये सुने इधर, <clears throat> ये क्या है इसकी मैट्रिक्स, और यहाँ पे ये क्या प्रेजेंट होते हैं? ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन्स, जो <laughs> ईटीएस में काम में आते हैं। पता है ना? पता है नहीं पता है? होता है कि नहीं होते? अब सुने, यहाँ पर इसके अंदर अगर एडीपी इसको यहाँ अंदर आना चाहिए तो बाहर एटीपी जाएगा तभी एडीपी आएगा, क्योंकि बार बार तो अंदर इतने कितने एडीपी होंगे ताकि एटीपी बना ले। एडीपी बाहर से आना तो चाहिए ना, अंदर एटीपी बनता है यहाँ पे F zero F one particle से, तो उसके लिए रॉ मटेरियल तो चाहिए ना एडीपी। वो एडीपी कहाँ से आएगा? जब एटीपी बाहर जाएगा तब एडीपी आता है। एंटीपोर्ट में मैंने एग्जाम्पल लिखवाया, देख लो इसको। दूसरा, एडीपी आ गया तो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट कहाँ से आएगा? इनऑर्गेनिक फॉस्फेट भी तो चाहिए ना, जब इसके साथ आप इनऑर्गेनिक फॉस्फेट अटैच करोगे तो ही बनेगा एटीपी, फिर एटीपी बाहर जाएगा तो दूसरा एडीपी आएगा अंदर। तो वो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जो आता है ना वो प्रोटॉन के साथ आता है, तो वो सिम्पोर्ट तरीके से आता है। पढ़ोगे आप वहां पर, बताऊंगा मैं। तो ये सारे एग्जाम्पल बता दिए सुसाध्य परिवहन, और इनको अब मैं नाम दे देता हूं, इनको बोलते हैं वाहक प्रोटीन, कैरियर प्रोटीन। क्या बोला जाता है इनको? कैरियर प्रोटीन, या फिर इन्हीं को क्या बोलते हैं?
Channel protein, transmembrane protein, tunnel protein. समझ आती है बात? हर एक वर्ड इनके लिए यूज कर सकते हो। बेसिक्स जो हैं वो अच्छे से बता दिए हैं। जहाँ जहाँ पूरे आप Biology के अंदर इसको प्लाज्मा झिल्ली को पढ़ते हो, आपकी कोशिका झिल्ली को पढ़ते हो, वहाँ वहाँ क्या क्या इसके एग्जाम्पल आएंगे, कैसे कैसे इसको पढ़ना है, कैसे कैसे इसके अंदर प्रोसीड करना है, वो सारे पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पे डिफाइन कर दिए हैं। समझ आ रही है बात? तो I think कोशिका झिल्ली के रिगार्डिंग ये सब कुछ समझ आया होगा आपको। एग्जाम्पल्स अब कहेंगे सर एक्टिव का एग्जाम्पल तो बता दो, एक्टिव का एग्जाम्पल तो आपने अभी तक नहीं बताया, आपने डिफ्यूजन वाला बता दिया सिंपल, और वो बता दिया। एक्टिव के एग्जाम्पल में लिख लो ना ऑल पंप्स, अब बाकी रहता है क्या कुछ? Sodium potassium pump, sodium potassium pump, proton potassium pump, sodium potassium pump, proton potassium pump, सब आ जाएंगे इसके अंदर, ठीक है। कुछ तो ऐसे सोच रहे हैं सर कब छोड़ेंगे, बहुत हो गया। हम्म, आपके लिए नहीं था, जिसके लिए था वो समझ गए। जानते हो इसका मीनिंग? नहीं जानते? आ जाइए नेक्स्ट, अंतःझिल्ली का तंत्र। एस स्क्वायर का मीनिंग, एक्स स्क्वायर का मीनिंग नहीं पता, मुझे भी नहीं पता। क्यों शबाना एंड शबनम, पता है मीनिंग? पता चल गया मीनिंग? टाइम देखना बंद करें, पढ़ें। अभी भी बताऊं या समझ गए हो? अंतःझिल्ली का तंत्र।
Endomembrane system most important part of your cell. यहीं पे आपको पूरा कंप्लीट अच्छे से पढ़ लेना है। जो भी आप फर्दर इन सेल ऑर्गेनेल्स के वर्क पढ़ते हो, इन कोशिकांगों के जो वर्क है वो सारे आपको यहीं पढ़ डालने हैं। इनकी स्ट्रक्चर क्या है, आप कहोगे अंतर्झिल्लिका तंत्र होता क्या है। अंतर्झिल्लिका तंत्र का मीनिंग पहले आप समझ लें, फिर फर्दर अपने आगे प्रोसीड करेंगे। कि मान लीजिए मुझे कोई प्रोसेस करवाना है, मेरे को एक प्रोसेस करवाना है ए, एक वर्क करवाना है ए। आप कहोगे ए क्या वर्क करवाना है, स्त्रवण का वर्क है। ए क्या है, एक वर्क है, वो क्या है, स्त्रवण। एक कोशिका झिल्ली, एक कोशिका जो होती है वो कुछ पदार्थों को स्रावित करती है, ठीक है, और स्त्रवण कोशिका का वर्क है। इस कोशिका के स्त्रवण के वर्क में कौन कौन से कोशिकांग काम में आ रहे हैं, क्वेश्चन है ये, ठीक है। मुझे कोशिका इससे क्या करवाना है, स्त्रवण करवाना है, स्रावित हो कोई पदार्थ उससे, कौन कौन से कोशिकांग काम में आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं। सुनिए, क्या माइटोकॉन्ड्रिया स्त्रवण में काम में आता है? नहीं। क्या क्लोरोप्लास्ट स्त्रवण में काम आएगा? नहीं। क्या तारककाय स्त्रवण में काम आएगा? नहीं। कोशिका झिल्ली का तो स्त्रवण वाला काम है ही है वो, क्योंकि उससे होके ही तो बाहर निकलेगा। बट उसके अलावा आप सोचें, स्त्रवण के अंदर अगर वो प्रोटीन को स्रावित कर रहा है तो सबसे पहले एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम आपको चाहिए। क्या चाहिए? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, अंतःप्रद्रव्यी जालिका। अगर अंतःप्रद्रव्यी जालिका नहीं हुई तो प्रोटीन और लिपिड बनाएगा कौन? खुरदुरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका क्या करती है? प्रोटीन सिंथेसाइज करती है। और चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका क्या करती है? लिपिड एंड स्टीरॉयडल हार्मोन को बनाती है। तो प्रोटीन लिपिड बनाएगा कौन? सेकंड नंबर, गोल्जी काय, गोल्जी बॉडी। अगर उन्होंने प्रोटीन और लिपिड बनाए तो उस प्रोटीन एंड लिपिड का पर्टिकुलर एड्रेस कौन प्रोवाइड करेगा, उनको पैक कौन करेगा, उन पे टैग कौन लगाएगा एड्रेस का? Golgi body. Golgi body packaging का साथ साथ टैगिंग का काम भी करता है। आपको लोगों को बताएगा कि टैगिंग मतलब उस पर एक एड्रेस लिख देगा कि वो प्रोटीन जो माइटोकॉन्ड्रिया में जाना है, वो प्रोटीन कोशिका के बाहर जाना है, वो प्रोटीन उसके न्यूक्लियस में जाना है, वो प्रोटीन उसकी अंतःप्रद्रव्यी जालिका में जाना है, कहाँ जाना है उस प्रोटीन को, उसको एक टैगिंग जो प्रोवाइड करता है वो गोल्जी बॉडी। इसी वजह से इसको पोस्टमैन बोला जाता है, पोस्टमैन ऑफ द सेल, या फिर ट्रैफिक पुलिसमैन, या फिर ट्रैफिक, जो प्रोटीन लिपिड का ट्रैफिक आ रहा है उसको मैनेज करना कि वो ट्रैफिक जाएगा कहाँ। दोनों वर्ड किसके लिए यूज किए जाते हैं? गोल्जी बॉडी के लिए। नेक्स्ट, इसके अंदर जो आपको पढ़ना है वो क्या है? लाइसोसोम। क्या पढ़ना है? लाइसोसोम। लाइसोसोम गोल्जी बॉडी की ही पुट्टिकाएं होती है जो वेसिकल पैक होती हैं। लाइसो, अब यहां से प्रोटीन बना, वो प्रोटीन गोल्जी बॉडी से पैक हुआ और वो प्रोटीन जल अपघटनी एंजाइमों की तरह बिहेव कर रहा है, तो वो पैक हुआ वेसिकल जो पुट्टिका है वो क्या बन जाएगा? लाइसोसोम। समझ आई बात? <clears throat> नेक्स्ट, उसके अलावा आपको क्या पढ़ना है इसके अंदर? वैक्यूल, रिक्तिका। क्या है ये?
रिक्तिका। पादप कोशिका के अंदर बहुत अच्छे से डेवलप होती है और जंतु कोशिका के अंदर लेस डेवलप होती है। पादप कोशिका के अंदर इसी के कारण उसका न्यूक्लियस जो होता है परिधीय साइड के अंदर प्रेजेंट होता है, परिधीय, परिधि की तरफ प्रेजेंट होता है, जबकि जंतु कोशिका के अंदर न्यूक्लियस जो होता है वो सेंटर के अंदर प्रेजेंट होता है। पता है ना, रिक्तिका बड़ी बड़ी होती है, पूरा स्थान घेर लेती है पादप कोशिका के अंदर। मेरा कंसर्न वो नहीं, मेरा कंसर्न एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम आपस में, ये सभी जो है आपस में सिंक्रोनाइज फैशन के अंदर कोऑर्डिनेटेड वे के अंदर वर्क करते हैं, एक से एक जुड़ा हुआ है। समझ आ रही है बात? तभी जाकर के ये पूरा कंप्लीट किसका पार्ट है, अंतर्झिल्ली का तंत्र। माइटोकॉन्ड्रिया यहाँ पे किसी तरीके से कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, क्लोरोप्लास्ट की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, अदर, अदर किसी सेल ऑर्गेनेल की अगर मैं बात करूँ जो झिल्ली वाला है, अंतर्झिल्ली का मतलब झिल्ली वाले ऐसे झिल्ली से घिरे हुए ऐसे कोशिकांग, झिल्ली से घिरे हुए ऐसे कोशिकांग जो आपस में क्या कर रहे हैं, सिंक्रोनाइज फैशन के अंदर वर्क कर रहे हैं और एक किसी ना किसी एक प्रक्रिया को प्रोसीड करवा रहे हैं कोशिका के अंदर। ठीक है, स्रवण वाली प्रक्रिया को चारों मिलकर के काम करेंगे, प्रोसीड करवाएँगे। अब सुनिए, अच्छे से समझें, इसका डायग्राम जो मैं बना रहा हूँ उससे आप एनालाइज करें कि कैसे प्रोसीड करना है आपको। ये क्या है, केंद्रक। क्या है ये, केंद्रक। केंद्रक के साथ साथ केंद्रक की जो झिल्ली होती है उसके साथ कंटिन्यूशन के अंदर होती है आपकी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। क्या होती है, अंतःप्रद्रव्यी जालिका। समझ आया क्या बनाया है ये? आप अच्छे से देखें, ये केंद्रक को बताता है, केंद्रक झिल्ली को बताता है, ये अंतःप्रद्रव्यी जालिका को। किसको बताता है ये? अंतःप्रद्रव्यी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ज्यादा बेटर है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ये समझ आता है आपको?
और ये कैसा है अंतःप्रद, ये अंतःप्रद्रव्यी जालिका कैसा है ये, कैसा है ये? मुझे तो दिख नहीं रहा, रफ है क्या ये? अभी कहाँ राइबोसोम लगाए हैं मैंने इस पे, आप देखें अच्छे से। अब है ये खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका, बिना राइबोसोम के उसको खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका बोलोगे भी नहीं, ध्यान रखना, चाहे वो सीधा ही क्यों ना बनाया हो। ये किसको डिनोट कर रहा है? अब क्या है ये? रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्या बोलते हैं इसको? Rough endoplasmic reticulum. और ये क्या है? चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्या बोलते हैं इसको? चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। अब ये कैसी फॉर्म में होती है? ये नलिका की फॉर्म में होती है। किसकी फॉर्म में होती है? नलिका। और ये सिस्टर्नी की फॉर्म में होती है, ठीक है। तो वैसे इसकी वेसिकल फॉर्म भी होती है, सिस्टर्नी, वेसिकल और ट्यूब्यूल तीनों तरीके की होती हैं ये। मैंने दो ही फॉर्म आपको दिखाई है, एक बताइए कौन सी राइबोसोम वाली जो है, खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका, और दूसरी चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। इसके अलावा <clears throat> आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलता है? गोल्जी बॉडी। क्या देखने को मिल रहा है? गोल्जी काय जिसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अच्छे से एनालाइज करें आप इसको, ये स्ट्रक्चर जो आपके सामने बनाई हुई है, समझें इसको क्या है ये। स्टार्टिंग के अंदर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसपे राइबोसोम प्रेजेंट होता है, ये क्या है? Rough endoplasmic reticulum. अगर इस पे राइबोसोम एब्सेंट होते हैं तो क्या होती है ये? स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। ये क्या है? खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। ये क्या है? चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका का काम क्या है? प्रोटीन को बनाना, प्रोटीन सिंथेसाइज करना। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर क्या प्रेजेंट होते हैं? राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं। और राइबोसोम का काम क्या होता है? ये क्या है? राइबोसोम। और राइबोसोम का काम क्या होता है? Protein synthesis. तो खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका क्या करती है? प्रोटीन सिंथेसाइज करती है। चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका जो होती है वो क्या करती है? लिपिड का निर्माण करती है। किसका निर्माण करती है? लिपिड एंड स्टीरॉयडल हार्मोन। वैसे स्टीरॉयडल हार्मोन अगर मैं नहीं भी लिखूं तो भी चल जाएगा, क्योंकि जो स्टीरॉयड होते हैं वो क्या है, लिपिड डिराइव्ड ही तो डिराइव्ड लिपिड ही तो होते हैं स्टीरॉयड। लिपिड तीन तरीके के होते हैं, एक होते हैं साधारण, एक होते हैं कॉम्प्लेक्स, एक होते हैं डिराइव्ड। जो डिराइव्ड लिपिड होते हैं उसमें स्टीरॉयड आते हैं। कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल जो बोलते हैं, cholesterol is not a phospholipid, cholesterol phospholipid नहीं है, समझ आती है, वो एक डिराइव्ड लिपिड है। तो लिपिड एंड स्टीरॉयड ये बनाता है। अब सुनो, यहाँ से क्या आया, यहाँ से ये प्रोटीन बन करके आया। क्या बन करके आया आपके सामने, एक प्रोटीन बन करके आया। आप देखें, ये प्रोटीन है, ये प्रोटीन है, दो प्रोटीन आपको देखने को मिल रहे हैं। ये प्रोटीन कहाँ से एंट्री ले रहे हैं, इस गोल्जी बॉडी के अंदर एंट्री लेते हैं। गोल्जी बॉडी के अंदर एंट्री लेकर के दिख रहे हैं ये वेसिकल जो मैंने यहाँ बनाए हैं, ये प्रोटीन ये रहे। उसके अलावा ये पूरा कंप्लीट प्रोटीन मैंने यहाँ पे फिट कर दिया है, ठीक है। इसके अलावा भी आपको प्रोटीन बाहर भी देखने को मिलेगा। मान लो प्रोटीन यहाँ पर है, यहाँ वेसिकल में प्रेजेंट है, यहाँ प्रेजेंट है, यहाँ प्रेजेंट है। मेरा कंसर्न यहाँ पर इस प्रोटीन से नहीं है, मेरा कंसर्न यहाँ से आने वाले प्रोटीन से है। अब सुनो, गोल्जी बॉडी क्या करता है, गोल्जी बॉडी इस प्रोटीन पे क्या लगा दिया इसने, टैग लगा दिया। दिख रहा है आपको, पैक किया और टैग लगा दिया। अब यहाँ पर जो प्रोटीन है उस पर टैग लगा दिया, इस पे टैग, इस पे टैग, इस पे टैग, इस पे टैग, इस पे टैग। अब लिपिड आ रहा है, इधर से क्या आ रहा है, इधर से क्या आ रहा है, लिपिड, लिपिड। इस लिपिड के एंट्री के बाद यहाँ पे क्या लगा देता है, इस पे टैग। अब ये किसको डिनोट कर रहा है, ये बताता है प्रोटीन को। किसको बताता है, प्रोटीन को। बट जब यहां से बाहर की तरफ निकलेगा तो ये क्या है, ग्लाइकोप्रोटीन। क्या है, ग्लाइकोप्रोटीन। क्योंकि ये क्या करता है, इसके ऊपर ग्लूकोज का टैग लगाता है। ग्लूकोज मतलब शुगर, कार्बोहाइड्रेट का टैग लगाता है, जिससे एक, एक स्पेसिफिक एड्रेस है कि वो टैग, उसी टैग को आपका, मान लीजिए अगर ये जो ग्लाइकोप्रोटीन यहाँ पे बना है, ये प्रोटीन किसको चाहिए, माइटोकॉन्ड्रिया को चाहिए। किसको चाहिए ये प्रोटीन, माइटोकॉन्ड्रिया। ये देखो यहाँ पे आधा दिख रहा है आपको माइटोकॉन्ड्रिया, आधी तो है कोशिका, तो माइटोकॉन्ड्रिया आपको इतना ही दिखेगा। आधा माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ है, ऊपर है। समझ आ रही बात। अगर ये माइटोकॉन्ड्रिया आपको, <clears throat> mitochondria के पास ये प्रोटीन जाना है, तो ये ग्लाइकोप्रोटीन में जो इसका ये पार्ट है ना, ग्लाइको वाला पार्ट, ये क्या बताता है कि ये प्रोटीन माइटोकॉन्ड्रिया का है और कहाँ जाए, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। अगर इस प्रोटीन को कोशिका के बाहर जाना है तो ये क्या होगा, ग्लाइको जो इस पे लिखा हुआ है ग्लाइकोप्रोटीन, जो इसमें ग्लाइकोजन जो अटैच हुआ है, सॉरी ग्लूकोज का जो मॉलिक्यूल अटैच हुआ है, वो क्या बताता है, इसको कोशिका के बाहर जाना है तो ये कोशिका के बाहर जाएगा। अगर ये पैटर्न बताता है कि इसको न्यूक्लियस के पास जाना है तो ये न्यूक्लियस के पास जाएगा। अगर ये बताता है कि इसको गोल्जी बॉडी के पास ही जाना है तो ये घूम करके किसके पास जाएगा, गोल्जी बॉडी। ये बताता है कि इसको कहाँ जाना है, खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका के पास जाना है, तो खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। तो मतलब चाहे अंतःप्रद्रव्यी जालिका खुद प्रोटीन बनाती है, चाहे अंतःप्रद्रव्यी जालिका खुद प्रोटीन, पर खुद बना करके खुद कभी नहीं रखती है, वो जाएगा चैनल के थ्रू और अगर उसको चाहिए तो वहीं से लोड करके आएगा।
चाहे ये जो आपका गोल्जी बॉडी जो है पैकेजिंग करता है, पैक करता है उस प्रोटीन एंड लिपिड को, पैक करने के बाद प्रोटीन क्या हो जाएगा, ग्लाइकोप्रोटीन, और लिपिड क्या हो जाएगा, लिपिड क्या हो जाएगा, ग्लाइकोलिपिड। क्या हो जाएगा, ग्लाइकोलिपिड। और ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन ही कोशिका से कोशिका पहचानने में काम में आते हैं। सुना होगा आपने, बताया था अभी मैंने। क्यों? क्योंकि जब इसको ये स्रावित कर देती है तो कोशिका के बाहर उसके आधात्री में जाकर के ये जमा हो जाएंगे ग्लाइकोप्रोटीन ग्लाइकोलिपिड। दूसरी कोशिका आएगी तो ग्लाइकोप्रोटीन ग्लाइकोप्रोटीन इस, लिपिड इसका और उसका दोनों एक दूसरे को रिकॉग्नाइज करेंगे, तभी वो एंट्री ले सकता है। जो नर युग्मक और मादा युग्मक वाला बताया था आपको पॉइंट। तो पता होना चाहिए कि गोल्जी काय जो है, ये गोल्जी काय किसका निर्माण करता है, glycoprotein and glycolipid. Protein and lipid कौन बनाता है, प्रोटीन एंड लिपिड ये कौन बनाता है, खुरदुरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका और चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। ये समझ आया? अब सुनो, यहां से जो प्रोटीन बनकर आ रहे थे वो प्रोटीन से एक वेसिकल पैक हुआ, दिख रहा है ये, और ये वेसिकल को मैं क्या बोल रहा हूं, लाइसोसोम। क्या बोल रहा हूं मैं इसको, लाइसोसोम, क्योंकि इसके अंदर जो प्रोटीन देखने को आपको मिल रहे हैं वो कैसे हैं, वो प्रोटीन जल अपघटनीय एंजाइमों की तरह बिहेव करते हैं। तो यहां से पैक हुआ ये वेसिकल, इसने जो वेसिकल यहाँ पे पैक कर किया वो किसकी तरह बिहेव कर रहा है, लाइसोसोम, क्योंकि इसके एंजाइम कैसे हैं, जल अपघटनीय एंजाइम। इसके अंदर प्रोटीएज मिलेगा, प्रोटीन को तोड़ने वाला, कार्बोहाइड्रेटेज मिलेगा, कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने वाला, आपको न्यूक्लिएज मिलेगा, न्यूक्लिक एसिड को तोड़ने वाला, लाइपेज मिलेगा, लिपिड को तोड़ने वाला। जो यहाँ पे प्रोटीन बन करके आया इसने पैक कर दिया और वो एंजाइम की तरह बिहेव करना स्टार्ट होते हुए क्या हो गया, लाइसोसोम। और ऐसा नहीं है कि ये हमेशा पैकिंग, उसके अलावा भी तो एक मेम्ब्रेन बाउंड स्पेस दे दिया इसने, इसमें कुछ प्रोटीन पैक नहीं किया, इससे एक जो है झिल्ली नुमा स्ट्रक्चर बाहर की तरफ निकली, खाली है ये, समझ आ रही बात। ये क्या कर सकती है, कोशिका के अंदर जो प्रासरण नियमन को बनाए रखती है, कोशिका के अंदर वाटर ज्यादा है तो इंटेक हो जाएगी, कम है तो बाहर कर देगी, कोशिका की प्रासरण नियमन को बनाए। ये बनती कहाँ से है, ये गोल्जी बॉडी से ही बनती है। इसी, इसी वजह से इन चारों को क्या बोलते हैं, आपस में क्या है ये सिंक्रोनाइज फैशन के अंदर वर्क करते हैं। यहां से बनता है लाइसोसोम और यहीं से बनती है आपकी वैक्यूल। लाइसोसोम के अंदर तो प्रोटीन पैक हो जाते हैं, वैक्यूल खाली स्थान, खाली जगह। आपकी NCERT के अंदर जाकर के देख लेना, पहली पहली लाइन आपको लाइसोसोम के अंदर लिखी हुई मिलेगी कि lysosome is formed by the packaging of Golgi body, packaging of Golgi body which have number of proteins which can behave like as an hydrolytic enzymes. मतलब जल अपघटनीय एंजाइमों की तरह वो बिहेव करते हैं। एक जो है झिल्ली नुमा, झिल्ली आवृत स्ट्रक्चर जो है वो किसकी पैकेजिंग से बनता है, किसके संवेष्टन विधि से बनता है, गोल्जी बॉडी के। क्या बोलते हैं, संवेष्टन विधि बोलते हैं। उसके संवेष्टन, गोल्जी बॉडी की संवेष्टन विधि के द्वारा कुछ पुट्टिकाओं का निर्माण होता है और वो पुट्टिकाएं जो होती हैं उनमें प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं और वो किसको बनाती है, लाइसोसोम का। गोल्जी बॉडी की, गोल्जी बॉडी की झिल्ली, गोल्जी बॉडी से बना हुआ झिल्ली आवृत स्थान, गोल्जी बॉडी से बना हुआ झिल्ली आवृत membrane bound space, membrane bound space जिसके अंदर किसी तरह के कोई प्रोटीन एंजाइम्स नहीं है, किसकी तरह बिहेव कर रहा है, रिक्तिका की तरह। किसकी तरह बिहेव कर रहा है, रिक्तिका की तरह बिहेव करता है। और ये क्या करता है, ये जो ये क्या करता है प्रॉपर, ये इसके प्रासन नियमन को मेंटेन रखता है। इसके अलावा काफी सारे और भी वर्क हैं, लाइक टोनोप्लास्ट, इसकी बाहर की झिल्ली को क्या बोलते हैं, टोनोप्लास्ट बोलते हैं। नब्बे परसेंट जो है पूरा वॉल्यूम कवर कर लेती है पादप कोशिका में। ये रिक्तिका जो होती है वो कैसी हो सकती है, वो संकुचनशील रसधानी की तरह भी बिहेव कर सकती है, कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल की तरह भी बिहेव कर सकती है। समझ आ रही है बात? लाइक अमीबा के अंदर वगैरह के अंदर प्रोटिस्ट किसी खाद्य रसधानी की तरह, खाद्य जो है धानी की तरह बिहेव कर सकती है प्रोटिस्टा के अंदर। पैरामीशियम जानते हो, पैरामीशियम के अंदर वो बनता है साइटोफेरिंग्स। पैरामीशियम की स्ट्रक्चर अगर कभी आपने देखी हो ऐसे, तो ये जो एरिया बनता है, तो यहाँ से एक पीछे खाद्य रसधानी, कोई भी फूड आएगा वो यहाँ पर, तो ये जो वैक्यूल टाइप से स्ट्रक्चर बनती है ना, इसको बोलते हैं खाद्य रसधानी। क्या बोलते हैं? खाद्य धानी। तो और ये पूरी इस स्ट्रक्चर में घूमती रहती है फिर बाद में, इसको डाइजेशन के लिए वो पूरा इसको साइकिल के अंदर घुमाता रहता है। तो वो सारी पॉइंट जो है आप पढ़ेंगे इन डिटेल। ये तो मैंने ओवरव्यू दिया आपको सभी का, पढ़ेंगे कि इसकी इसकी खोज जो है पोर्टर ने की थी, इस, इसके अंदर इन दोनों में डिफरेंस रफ में और जो है आपके चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका में डिफरेंस, ये प्रोटीन सिंथेसिस करता है, लिपिड सिंथेसिस करता है, ये आपको सिस्टर्नी और वेसिकल फॉर्म में मिलेगा, ये आपको ट्यूबुलर फॉर्म में मिलेगा। चार टाइप से बनवा दूंगा, उसमें आपको लिखना है। जनरल जो है पूरा कंप्लीट इंट्रोडक्शन मैंने आपको इसका दे दिया है। समझ आ रहा है ना बात, ये समझ आ रहा है या ऊपर से जा रहा है आप लोगों के? हम्म, अच्छे से समझें क्योंकि यही इंपॉर्टेंट। अगर ये समझ आया तो आपको अदर जो चैप्टर्स है बहुत ईजी हो जाएंगे आप लोगों के लिए। एक बात बताना मुझे, मैं यहाँ बोल रहा हूँ ये अधात्री, इस कोशिका की अधात्री, इसके बाहर ये कोशिका ऐसे नहीं होगी, बाहर इसको जो है छोटे छोटे तंतु, यहाँ पर जो है प्रोटीन वगैरह चाहिए, वरना कोशिका की शेप नहीं बनी रहेगी। समझ आ रही बात? ये अधात्री, और ये अधात्री जो है, ये अधात्री जो है संयोजी उत्तक, सुना हो आपने कभी? कनेक्टिव टिश्यू। संयोजी उत्तक के अंदर स्पेसिफिक होती है उसकी अधात्री तो होती है, उसमें कोशिका और कोशिका की अधात्री से मिलकर के इस कनेक्टिव टिश्यू बनता है, पता है ना? सेल और सेल का एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स दोनों से मिलकर के और नंबर ऑफ सेल्स इकट्ठी हो जाती है, कनेक्टिव टिश्यू संयोजी उत्तक बनाती है। तो आपको पता होना चाहिए वहां पे जब मैं मैट्रिक्स वर्ड यूज करूंगा तो किससे बात कर, किसकी बात कर रहा हूं मैं, इसी की बात कर रहा हूं। समझ आ रही है बात? तो ध्यान रखना, गड़बड़ मत करना। अगर ये मैट्रिक्स अच्छे से समझ आती है तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दो कोशिकाओं के बीच में किसी भी सब्सटेंस का आदान प्रदान होता है तो बीच में क्या आता है? मैट्रिक्स। समझ आ रही बात? आपके जो एक्सचेंज ऑफ गैसेस, आपके जो कुपिका की जो सतह है, उस कुपिका सतह पे जो आपका शिरा, जो पल्मोनरी शिरा और पल्मोनरी वेन, फुफ्फुसीय शिरा और फुफ्फुसीय धमनी जो आ रही है, फुफ्फुसीय धमनी जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लंग्स की तरफ लेकर के आती है, और फिर फर्दर जब एक्सचेंज होता है कुपिका सतह और उस फुफ्फुसीय धमनी के बीच में, जब धमनी क्या उसकी शिराएं वो आगे धमनिकाएं बन जाएंगी, उन धमनिकाओं में जब चेंजेस आते हैं ऑक्सीजन के, तो वो किसके थ्रू होता है? क्या सीधा चला जाता है क्या डिफ्यूज होकर? नहीं, बीच में एक अधात्री मिलती है, वो अधात्री क्या है? यही तो है मैट्रिक्स। मैट्रिक्स हर एक जगह इंपॉर्टेंट है, टिश्यू के अंदर भी इंपॉर्टेंट है। जब ऑक्सीजन जो है वो आपके ब्लड में ट्रांसपोर्ट होकर के टिश्यू के पास गई, तो टिश्यू के अंदर ऑक्सीजन जब बाहर छोड़ेगा तो टिश्यू को सीधा दे देगा सेल को? नहीं, बीच में क्या चाहिए? मैट्रिक्स। उस मैट्रिक्स के अंदर जाएगी, मैट्रिक्स से फिर फर्दर टिश्यू में। तो ये मैट्रिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मत छोड़ना। ये कहीं पे सोचो कि ये तो ठीक है पूरे कोशिकांग इंपॉर्टेंट है, मैट्रिक्स को जो है हम याद करें ना करें, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको छोड़ दिया तो जितने भी एक्सचेंज हो रहे हैं कुछ नहीं समझ आएगा। कोशिका के अंदर बिना मैट्रिक्स के एक्सचेंज होता ही नहीं है। हाँ आप कहेंगे सर होता है ना, जिनमें संधियाँ मिलती है, टाइट जंक्शन, दृढ़ संधि, वो तो सिर्फ आपका उपकला उत्तक है जिसके अंदर संधियाँ मैक्सिमम देखने को मिलती है। बाकी आपके आ, कुछ एक उत्तक जैसे लाइक अगर मैं बात कर लेता हूँ मस्कुलर जो आपका <clears throat> पेशीय उत्तक है उसके अंदर गैप जंक्शंस मिलते हैं, पता है ना, कार्डियक मसल्स और आपकी जो स्मूथ मसल्स हैं, चिकनी पेशियां और हृदय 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 पेशियां जो होती हैं उनके अंदर गैप जंक्शन देखने को मिलते हैं। उसके अलावा सिर्फ उपकला उत्तक के अंदर आपको जंक्शन देखने को मिलते हैं, tight junction, adhering junction, gap junction, वो सारे जंक्शन, डेस्मोसोम, हेमीडेस्मोसोम जो भी हैं वो सारे किसमें आपको देखने को मिलते हैं, सिर्फ उपकला उत्तक के अंदर। समझ आ रही है बात? गड़बड़ मत करना। तो ये बेसिक्स जो है इसके आप अच्छे से देख लें, पूरा कंप्लीट आपको बता दिया है। अब सुने, आप कहेंगे सर आपने सब कुछ तो यहीं बता दिया तो हम इनको अलग अलग क्यों पढ़ें? नीट के अकॉर्डिंग आपका जितना आपको बताया हो गया ये चारों। सुने अब आप, और उसमें लंबे समय तक याद कैसे रखोगे? इतना मैटर अभी बताया आपको, नीट जिस दिन एग्जाम होगा उस दिन कितना याद रहेगा? इतना। अभी इतना पढ़ा है, कितना याद रहेगा? इतना। सुन लो अब क्वेश्चन, ये तो आपको ओवरव्यू दिया कि कैसे ये चारों काम करते हैं। ये क्या है इसकी सिस फेज, ये क्या है इसकी ट्रांस फेज, पहला नाम। ये क्या है इसकी उत्तल सतह, ये क्या है इसकी अवतल सतह, ये है इसकी फॉर्मिंग फेज, ये है इसकी मैच्योरिंग फेज। ये सारे नाम पता होने चाहिए। क्वेश्चन आएगा कि प्रोटीन जो होता है, प्रोटीन जो होता है वो परिपक्वन फेज जो उसकी परिपक्व सतह जो होती है वहां से एंट्री लेता है। वहां से एंट्री ले रहा है क्या? फॉर्मिंग फेज, जहां से, जहां से सिस जो बोल रहे हो, या फिर उत्तल, क्या है ये उत्तल, हमेशा ये ऐसा ही मिलेगा, केंद्रक की तरफ हमेशा इसकी क्या होगी, फॉर्मिंग फेज ही होगी, उत्तल सतह ही होगी। तो ये चीजें पढ़नी है आपको, इंपॉर्टेंट है, NCERT के अंदर भी दिया हुआ है। <clears throat> तो ऐसा मत समझना ये कंप्लीट हो गया, कंप्लीट नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ है। कैमिलो गोल्जी तो बताया ही नहीं मैंने, जिसने गोल्जी बॉडी की डिस्कवरी की थी उल्लू की तंत्रिका कोशिका में, आंख के जो बैक्स में जो थी <clears throat> वहां पर अठारह सौ अट्ठानवे, अठारह सौ अट्ठानवे, अठारह सौ बानवे, अठारह सौ अट्ठानवे, चैप्टर नंबर टू के अंदर अठारह सौ अट्ठानवे दिया हुआ है। आपको सर कहाँ दिया हुआ है?
अठारह सौ बानवे में डिस्कवरी की थी इवानोवस्की ने, अट्ठानवे में कंटेजियम वाइवम फ्लूडम, पैंतीस में मिलर स्टैनले ने क्रिस्टलाइज किया था, और 1971 या 72 टियोडोइनर वायरॉइड की डिस्कवरी की थी। याद होना चाहिए तोते की तरह टिप्स पे, समझ आ रही है बात? तब जाकर के सिलेक्शन होगा। ची-, देखो चीज़ें आपने सब पढ़ी हैं, पर इन चीज़ों को बार बार रिवाइज करना है, अच्छे से इसको जो है समझना है कि देखो इस तरीके से आपने अगर समझ लिया तो इसके बाद ये आपको रटने की जरूरत नहीं है। जब भी क्वेश्चन आएगा आप दिमाग में चलेगा गोल्जी बॉडी क्या करेगा, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या करेगी, रटना नहीं है इन चीज़ों को। अगर यही रटने लग गए तो बस फिर एग्जाम्पल्स कौन पढ़ेगा एनिमल किंगडम के, प्लांट किंगडम के। <clears throat> सुनो, इसके अंदर एक छोटा सा पॉइंट और अपने ऐड कर देते हैं जो इंपॉर्टेंट है। प्रोटीन से ग्लाइकोप्रोटीन का बनना, प्रोटीन से ग्लाइकोप्रोटीन का बनना, इस प्रोसेस को बोलते हैं ग्लाइकोसाइलेशन। ग्लाइकोसाइलेशन समझ आता है ये? <clears throat> लिपिड से ग्लाइकोलिपिड का बनना, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? ग्लाइकोसाइडेशन। एक है साइलेशन और एक क्या है? ग्लाइकोसाइडेशन। समझ आ रही है बात? और अगर मान लो ये लिखा हुआ नहीं भी मिले आपको कहीं पे, कई बार पता क्या होता है, ऐसा होता है कि प्रोटीन एंड लिपिड जो होते हैं, सुनो इंपॉर्टेंट चीज मैं बता रहा हूँ, कई बार क्वेश्चन जब आता है उसमें क्या लिखा होता है कि प्रोटीन एंड लिपिड से ग्लाइकोलिपिड एंड ग्लाइकोप्रोटीन की फॉर्मेशन होती है, इस प्रक्रिया को बोलते हैं ग्लाइकोसाइलेशन या फिर अदर कोई और एग्जाम्पल दिए, तो उस समय आप लिपिड एंड प्रोटीन दोनों को ग्लाइकोसाइलेशन मान करके आंसर देंगे। अदरवाइज अगर अलग अलग लिखा हुआ जाए, लिपिड के लिए ग्लाइकोसाइडेशन होता है और प्रोटीन के लिए ग्लाइकोसाइलेशन होता है, अगर दोनों को एक साथ लेके चले तो ग्लाइकोसाइलेशन के साथ आप जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। समझ आ रही है बात? आपको बता दिया, कल को क्वेश्चन सामने आए, सॉरी इसमें तो क्वेश्चन ही गलत है, क्वेश्चन गलत नहीं है, वो स्टार्टिंग के अंदर जब डिस्कवर हुआ था कि प्रोटीन से ग्लाइकोप्रोटीन एंड लिपिड से ग्लाइकोलिपिड है, तो उस दोनों प्रोसेस को सेम नाम दिया गया था, इसी वजह से वो जो है काफी सारे क्वेश्चन उसी बेस पे भी पूछ लेता है, तो गड़बड़ मत करना, ध्यान रखना इस चीज़ का। <clears throat> तो आई थिंक अंतर्झिल्ली का तंत्र आपको समझ समझ आया होगा। इसमें आपको इसके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के वर्क बता दिया आपको मैंने। अब आप देखो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होती है, जब आपकी पेशी ऊतक के अंदर, अंदर प्रेजेंट होगी तो वहाँ पे आप सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम वर्ड यूज करते हो। क्या करते हो? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, टी ट्यूब्यूल्स की फॉर्मेशन करना, काफी सारे पॉइंट्स हैं जो आप अच्छे से वहाँ पे पढ़ेंगे। इसके मॉडिफिकेशंस जो है मैं आपको यहीं पे बता दूंगा, कि कहाँ कहाँ जो है ये काम में आएगी endoplasmic reticulum. Golgi body, Golgi body acrosome के निर्माण में काम करता है, समझ आ रही है बात? एक्रोसोम के निर्माण में गोल्जी बॉडी वाइटेलोजेनेसिस के अंदर काम करता है। <laughs> नंबर ऑफ वर्क है जो धीरे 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 सारे यहीं पे आपको बता दिए जाएंगे ताकि आप बात में परेशान। जितने भी हार्मोन को सिक्रीट करने वाली कोशिकाएं होती हैं, जितनी भी आपकी बॉडी में प्रेजेंट अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, उन अंतःस्रावी ग्रंथियों का मीनिंग मेन वर्क क्या है? स्त्रवण करना। और स्त्रवण किसके थ्रू हो सकता है? गोल्जी बॉडी की पैकेजिंग के थ्रू ही। तो आप सोच लो उनके अंदर क्या गोल्जी बॉडी नहीं मिलेगा क्या? हार्मोन जो होते हैं या तो वो प्रोटीनेशियस नेचर के होंगे, पेप्टाइड के बने होंगे, या हार्मोन बने होंगे स्टीरोइड के बने होंगे। पेप्टाइड क्या है आपका? इससे बनने वाला प्रोटीन। स्टीरोइड क्या है? इससे बनने वाला लिपिड। इन दोनों को कहाँ पे आना पड़ेगा? गोल्जी बॉडी के पास। तो जितनी भी हार्मोन को सिक्रीट करने वाली कोशिकाएं होती हैं, अंतःस्रावी कोशिकाएं, क्या होगा उनके अंदर? गोल्जी बॉडी प्रधान होगा। समझ आ रही है बात? तो गड़बड़ मत करना, ये सारे कॉन्सेप्ट आपस में कनेक्टेड हैं, बट वो देखने का जो नजरिया है ना वो नहीं है, वही चाहिए बस। पढ़ा हुआ आपने सब कुछ ही पढ़ा हुआ है तो नहीं पढ़ा हुआ तो बता दो आप। अंतःस्रावी ग्रंथियां जो होती है वो स्राव करती है, स्त्रवण करती है, पता है ना, इतना तो पढ़ा हुआ है ना। अब स्त्रवण करती है तो स्त्रवण कोशिका के अंदर करवाता कौन है? हो सकता है क्या इसके बिना? नहीं हो सकता। कोशिका झिल्ली का तो कार्य है ही स्त्रवण करना, पर करवा रहा कौन है? गोल्जी बॉडी। तो ध्यान रखना इस चीज़ का। तो I think this is sufficient for today, आज के लिए इतना ही। Okay, thank you.